हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं hcf और lcm के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो लगभग हर एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, आराम से समझ में आएगा, सभी क्वेश्चन समझ में आएंगे और आपको ट्रिक द्वारा भी आपको बताया जाएगा किस प्रकार आप मात्र एक से दो सेकंड में कुछ सेकंड के अंदर किस तरीके से सॉल्व कर सकते हो। कुछ क्वेश्चन होंगे दो से चार सेकंड वाले भी होंगे, कुछ सेकंड होंगे दस से बीस सेकंड वाले भी होंगे। ठीक है, तो वीडियो को लास्ट तक देखना, आराम से समझ में आएगा। तो पहला क्वेश्चन है, दो संख्याओं का अनुपात चार अनुपात पाँच है और उनका महत्व समापप्रत्यय, महत्व समापप्रत्यय का मतलब होता है hcf. क्या होता है दोस्तों? hcf. ठीक है, hcf होता है। महत्व समापप्रत्यय आपको कितना दे रखा है? आठ दे रखा है। तदनुसार उनका लघुत्तम समापप्रत्यय कितना होगा? आपसे पूछा lcm पूछा आपसे lcm. तो दोस्तों मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, जस्ट इससे पहले वीडियो में, कि जब भी आपको उन संख्याओं का अनुपात दे रखा है, सॉरी, जब भी आपको संख्या का अनुपात दे रखा हो और hcf दे रखा हो, रेशियो आपको क्या दे रखा है? रेशियो आपको दे रखा है चार अनुपात पाँच। जब भी आपको H, H C F, H C F दे रखा हो और संख्याओं का रेशियो दे रखा हो और lcm निकालने की बात कहे तो आपको क्या करना है, hcf को गुणा कर देना रेशियो के साथ। ठीक है, तो आठ गुणा में चार गुणा में पाँच कितना हो जाएगा दोस्तों? ये हो जाएगा आपका पाँच चौक बीस, बीस अट्ठू एक सौ साठ। ठीक है, तो एक सौ साठ ऑप्शन नंबर डी आपका इसका आंसर हो जाएगा। तो lcm आपका कितना हो जाएगा? एक सौ साठ। lcm क्या होगा दोस्तों? एक सौ साठ। मुंह जुबानी कर लेना है, चार पंचो बीस, बीस अट्ठू एक सौ साठ, इसका आंसर हो जाएगा एक सौ साठ। ठीक है, अगले क्वेश्चन की बात करता हूँ। अगला क्वेश्चन है, दो संख्याओं का महत्व समापप्रत्यय छियानवे है, उनका लघुत्तम समापप्रत्यय ये है, यदि उनमें एक संख्या आठ सौ चौंसठ हो तो दूसरी संख्या क्या होगी? तो दोस्तों कल ही इसका एक क्वेश्चन और करवाया था, ये आपका S S C D O में पूछा गया दो हज़ार ग्यारह के अंदर। आपको बताया भी था मैंने कि क्या होता है lcm मल्टीप्लाई hcf, ठीक है, बराबर होता है फर्स्ट संख्या मल्टीप्लाई सेकंड संख्या, ये होता है दोस्तों। अब आपको क्या दे रखा है, यहाँ दे रखा है महत्व समापप्रत्यय छियानवे, लघुत्तम समापप्रत्यय ये दे रखा है नाइन्टी सिक्स मल्टीप्लाई बारह सौ छियानवे और बराबर दे रखा है पहली संख्या आपको क्या दे रखा है आठ सौ चौंसठ। ठीक है, या मैं कहूँ कि एक संख्या, तो एक संख्या पहली संख्या बोल सकते हैं, सेकंड संख्या बोल सकते हैं, बट इसमें इनमें से कोई एक संख्या है। ठीक है, तो lcm गुणा में hcf कर दिया और बराबर कर देंगे आठ सौ चौंसठ मल्टीप्लाई सेकंड संख्या, सेकंड संख्या हमें निकालनी है तो मल्टीप्लाई। अब इसको सोल्व करते हैं तो कितने बार कटेगा, ये छः नाम चौवन, यहाँ चार, ठीक है, नौ बार कटेगा। दोस्तों इसको क्या है कि एक अजूम मानना, अब मैंने किस तरीके से काटा है, अगर नौ सौ छियानवे, अगर मैं इसको दस से मल्टीप्लाई करूँ, सॉरी छियानवे है, अगर मैं इसको दस से मल्टीप्लाई करूँ तो दो नौ सौ छियानवे हो जाता है, ठीक है। तो दस, ये आठ सौ चौंसठ, तो दस से तो कम है, तो हो सकता है नौ से कट रहा हो कि, ठीक है। अब नौ को अज्यूम किस तरीके से करेंगे, यहाँ छः, छः को मल्टीप्लाई करते हैं नौ से, छियानवे गुणा में नौ करेंगे तो यहाँ पहले छः से गुणा करेंगे, छः नाम चौवन, इकाई अंक क्या आएगा, चार आएगा, और यहाँ इकाई अंक क्या आ रहा है, चार आ रहा है। तो इस तरीके से अज्यूम कर लिया मैंने कि नौ बार कट रहा है, ठीक है। अब इसको मल्टीप्लाई भी करके देखोगे तो यही आएगा, छियानवे गुणा में नौ करोगे तो यही आने वाला है, ठीक है। अब इसको हम इसको काटेंगे, ठीक है, नौ को, नौ को, सॉरी, नौ से काटेंगे बारह सौ छियानवे को, तो नौ एक कम नौ, कितना बचेगा, तीन बचेगा, और पीछे क्या आ जाएगा, नौ आ जाएगा, तो उनतालीस हो जाएगा, तो नौ चौक छत्तीस, ठीक है, फिर तीन बचेगा, और पीछे क्या उतर जाएगा, छः आ जाएगा, छत्तीस हो जाएगा, नौ चौक छत्तीस, तो एक सौ चौवालीस आपका आंसर हो जाएगा। सेकंड नंबर, सेकंड संख्या क्या हो जाएगी, दूसरी संख्या आपकी क्या आ जाएगी, एक सौ चौवालीस। आपसे क्या पूछा, दूसरी संख्या, तो आपका आंसर हो जाएगा एक सौ चौवालीस, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अगले की बात कर लेता हूँ। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके पास ये है, पत्थरों के एक ढेर को क्रमशः इतने से ढेर, ढेर बनाने पर, सॉरी दोबारा से पढ़ रहा हूँ आपको, पत्थरों के एक ढेर को क्रमशः बत्तीस, चालीस, बहत्तर के ढेर बनाने पर दस, अठारह, पचा-, पचास पत्थर शेष बचते हैं। इस ढेर में कम से कम कितने पत्थर हैं? आपसे पत्थरों की संख्या पूछी, कम से कम कितने पत्थर हैं। तो इसका शॉर्टकट क्या होता है, देखो एक तो फुल मेथड होता है, फुल मेथड बता रहा हूँ, इनका lcm निकालो, तो इनका lcm आपका आएगा बत्तीस और चालीस और बहत्तर का lcm आपको निकालना है, ठीक है। lcm की मैंने शॉर्टकट वीडियो बना, lcm निकालने की sort trick मैंने उसके ऊपर वीडियो बना रखी है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या आपको प्लेलिस्ट में मिल जाना, प्लेलिस्ट में जाकर देख लेना, एकदम शॉर्टकट है, ठीक है। बहुत आ, कोई मैं कहूँ कि सौ में से कोई एक कोचिंग में वो ट्रिक बताते होंगे, नहीं तो वो ट्रिक कोई नहीं बताता, ठीक है। तो इसका lcm कितना हो जाएगा, इसका lcm हो जाएगा चौदह सौ चालीस आएगा, ठीक है। इसका lcm कितना हो जाएगा, चौदह सौ चालीस। अब इसमें किस तरीके से सोल्व करते हैं, यहाँ बत्तीस है, बत्तीस में से दस जाएगा, इस तरह के डिफरेंट देखते हैं। बत्तीस हर बार क्या बच रहा है, दस बच रहा है, बत्तीस में दस घटाते हैं कितना आ रहा है, बाईस आ रहा है, ठीक है। इसी प्रकार यहाँ चालीस में से अठारह घटा के देखते हैं, चालीस में से अठारह घटा रहे हैं तो यहाँ भी बाईस आ रहा है, ठीक है। बहत्तर में से पचास घटाते हैं तो यहाँ भी क्या आ रहा है, बाईस आ रहा है, तो सब में बाईस इक्वल बच रहा है, ठीक है। तो चौदह सौ चालीस आया। अब चौदह सौ चालीस जो lcm आता है उसमें से बाईस घटा दो तो वो संख्या आ जाती है। कितने पत्र होंगे, तो चौदह सौ चालीस में से माइनस करना बाईस, तो आपका कितना हो जाएगा, चौदह सौ अट्ठारह हो जाएगा। चौदह सौ अठारह आपका आंसर हो जाएगा। ये तो आपका फुल मेथड है। अब इसका sort trick क्या होगी, sort trick मैं आपको बताता हूँ। शॉर्टकट मतलब एज्यूम, एज्यूम से करना। दो, दो, दोस्तों यहाँ देख रहे हैं, ठीक है, यहाँ आठ है, यहाँ इकाई अंक देखना है, यहाँ जीरो है, यहाँ आठ है, यहाँ दो है, यहाँ दो है। अब इसका आपको अंदाज़ा लगाना है, ठीक है, इसका lcm क्या होगा। तो दोस्तों lcm की मैंने आपको ट्रिक बता रखी है, lcm किस तरीके से निकालते हैं, ठीक है। तो इसका lcm यहाँ क्या है, चार गुना में दस है, ठीक है। तो इसका lcm में लास्ट में दस तो आएगा आएगा, जो भी lcm निकलेगा लास्ट में जीरो आएगा, ठीक है। मतलब कि दस का मल्टीपल आएगा, जो भी आपका lcm आएगा वो दस का मल्टीपल आएगा। ये आप एक इजी भाषा में ये समझ सकते हो कि लास्ट में आपका जीरो आएगा। क्या आएगा दोस्तों, जीरो आएगा। अब इनको आप घटा रहे हो तो बाईस आ रहा है, इनको घटा रहे हो तो बाईस आ रहा है, इनको घटा रहे हो तो बाईस आ रहा है। अब आपको पता है जो lcm आएगा उसमें से बाईस घटेगा, मतलब कि इकाई अंक क्या है बाईस में, बाईस में दो है ना इकाई अंक, और यहाँ जीरो बच रहा है, तो दो, जीरो में से दो घटाएंगे, इधर से कोई ऐसे लेंगे तो ये दस हो जाएगा, दस में से दो घटेगा तो कितना बचेगा, आठ बचेगा। तो इकाई का अंक इसी में आठ आ रहा है, तो आपका आंसर हो जाएगा ये, ठीक है। डायरेक्ट कितने सेकंड लगेंगे, पाँच से दस सेकंड लगेंगे दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा, बस सोचने में। आपने यहाँ देखा, यहाँ देखते ही आपको पता चल गया चालीस है, ये दस का मल्टीपल, lcm में दस का मल्टीपल आएगा, ठीक है। इनका डिफरेंट देखा आपने, देखा बाईस, बाईस में दो आ रहा है, तो दस में दो घटाया आठ, इकाई अंक आठ किसका आ रहा है, इसी का आ रहा है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से डायरेक्ट कर सकते हो। और भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं, मैं आपको डायरेक्ट भी बता सकता हूँ, बस उसके लिए ही होगा कि दोस्तों वीडियो को शेयर और लाइक और कमेंट तो बनता है, ठीक है। जितना आप सपोर्ट करोगे उतने ज़्यादा आपको मिल, पढ़ने को मिलेगा, C G L C D S level पूरा मिलेगा, ठीक है, एकदम बेसिक तरीके से और शॉर्ट तरीके से। ऐसे ऑप्शन वाइज भी आपको करवा दूंगा बहुत सारे क्वेश्चन कि ऑप्शन से डायरेक्ट टिक करके आओगे, आपको lcm वगैरह निकालने की कोई ज़रूरत नहीं होगी, ठीक है। बट उसके लिए होगा कि आपको सपोर्ट तो करना होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की बात करता हूँ। अगला क्वेश्चन ये है, धनात्मक पूर्णांकों के एक युग्म का योगफल ये है और उनका महत्व समापत्ति ये है, तो ऐसे सम युग्मों की संख्या क्या है। ये युग्मों की संख्या काफ़ी बार पूछा जाता है, एस एस ए के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ योगफल, पिछले वाले क्वेश्चन में क्या था दोस्तों, आपको याद हो तो वहाँ पहले, इससे पहले भी जो वीडियो बनाई थी उसमें क्वेश्चन में था गुणनफल, यहाँ योगफल दे रखा है, ठीक है। तो इसमें इसका शॉर्टकट क्या होता है, यहाँ क्या दे रखा है दोस्तों, योगफल। और जो पिछली वीडियो मैंने बताई थी तो उसमें था आपका आपका उसमें मल्टीपल था, मतलब गुणांक में था, ठीक है। अब योगफल में पूछा तो इसका जो पेयर बनेगा ना वो योगफल के अंदर बनेगा। किसके अंदर बनेगा दोस्तों? योगफल के अंदर। तो एक तो शॉर्टकट ये होता है कि इक्कीस का इसके अंदर भाग दे दो तो डायरेक्ट, ठीक है, और इक्कीस का भाग देंगे जो संख्या आएगी उसका टुकड़ा करना है। ये आपको बेस, बेसिक तरीके से मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। मैंने माना एक संख्या x और दूसरी संख्या मानी y, ठीक है, x रेशियो y मान ली, ठीक है। अब ये दो संख्या हमने मैंने मान ली, तो मैंने आपको क्या बोला कि महत्व समाप्रत्यय को उन रेशियो से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो संख्या जाती है, ठीक है। तो महत्व समाप्रत्यय मतलब कि एच एफ, एच एफ आपको इक्कीस दे रखा है तो इक्कीस एक्स आपकी एक संख्या होगी, दूसरी संख्या क्या होगी इक्कीस वाई, ठीक है, ये संख्या होगी। अब इनका योग दे रखा है, दोनों युग्मों का योग, इन दोनों का योग दे रखा है, तो इक्कीस एक्स प्लस में इक्कीस वाई, ठीक है। तो इक्कीस आपका क्या हो जाएगा, कॉमन आ जाएगा। ये तो आपको पता होगा ना कि इक्कीस इसमें भी आ रहा है, इक्कीस इसमें भी आ रहा है, तो इक्कीस आपका कॉमन हो जाएगा, तो x प्लस वाई आपका ब्रैकेट में आ जाएगा। अब इसको मल्टीप्लाई करोगे ना तो यही यही वापस निकल के आएगा इक्कीस एक्स प्लस इक्कीस वाई, ठीक है। इस तरीके से कॉमन हम ले सकते हैं। अब इनका योग कितना दे रखा है, तीन सौ छियानवे, सॉरी तीन सौ छत्तीस दे रखा है, ठीक है। अब इक्कीस से इसको काटते हैं, इक्कीस से इसको काटेंगे, ठीक है, इसको इससे काट सकते हैं दोस्तों। यहाँ मल्टीपल में, यहाँ भी, यहाँ मल्टीपल नहीं है तो ये कट जाएगा, इक्वल का निशान है तो ये आपका कट जाएगा, ठीक है। अब इक्कीस से इसको काटेंगे तो ये कटेगा सोलह बार, ठीक है। तो आप एक तो डायरेक्ट इस तरीके से, ये तो आपको बेसिक पता है, तो आपको क्या करना है डायरेक्ट क्वेश्चन में तीन सौ छत्तीस के अंदर सीधा भाग दे देना एच सब का इक्कीस का, तो वही सोलह निकल के आना, ठीक है। तो अब सोलह का क्या करना है, अब इसका पेयर बनाना है। अब इसको पेयर इसका क्या बनाना है, पेयर। अब इसको छोटा कर रहा हूँ थोड़ा, ठीक है, एक सेकेंड। इसका क्या बनता है दोस्तों, पेयर बनता है, मतलब कि युगम या जोड़े बोल रहा हूँ, ठीक है। तो अब सोलह जो आया है ना, सोलह, सोलह का पेयर बनाना अभाज्य संख्याओं में, मतलब कि को प्राइम नंबर में, उनको जोड़ने पर सोलह आए और वो को प्राइम नंबर हो या उनके अंदर कोई भी एक के अलावा कोई भी कॉमन संख्या ना हो। तो पहली संख्या क्या हो जाएगी, एक और पंद्रह हो जाएगी, ठीक है। इन दोनों को जोड़ने पर सोलह आ रहा है और एक के अलावा ये एक दूसरे को कोई भी डिवाइड नहीं कर रही। दूसरे की बात करूं, अगर आपके दिमाग में आ रहा है कि दो प्लस दो और आप ले लेते हो चौदह, ठीक है, तो सोलह तो हो रहा है, दो प्लस चौदह करते हैं सोलह तो हो रहा है। इसमें दोस्तों यहाँ युग्म योगफल के रूप में दे रखा है ना, तो इनका जो पेयर बनेगा ना वो योग के रूप में बनेगा। पिछले वीडियो मैंने बताया था उसमें गुणनफल के रूप में था, तो उसका जो पेयर बन रहा था गुणनफल के रूप में बन रहा था, उसमें क्या बनता एक मल्टीप्लाई सोलह, या मैं कहूँ कि एक, एक और सोलह, इस तरीके से पेयर बनेगा, ठीक है। वो पहले वाले की बात है, इसकी बात नहीं है।
तो एक इसमें दो और चौदह की बात करूं तो ये पेयर नहीं बनेगा क्योंकि दो से ही ये कट रहा है, दो एक कम दो और दो से तो चौदह, तो ये को प्राइम नंबर नहीं हुआ, ठीक है। को प्राइम नंबर मतलब कि वो है कि जिसमें एक दूसरे का भाग ना जाए, ओनली एक के अलावा, ठीक है। तो एक और पंद्रह हो गया, अगला क्या होगा, तीन और तेरह, इनको जोड़ने पर कितना हो जाता है, सोलह हो रहा है, बट तीन से तेरह नहीं कटता तो ये को प्राइम नंबर है, ठीक है। एक कौन सा होगा और होगा, चार नहीं होगा, चार और बारह नहीं होगा, और होगा चार, सॉरी पाँच और ग्यारह, ठीक है। अगला क्या होगा, सात और नौ, एक सेकेंड, सात और नौ होगा, ठीक है। अगला क्या होगा, सात और नौ, थोड़ा वो कर रहा है, डबिंग कर रहा है, वेट करना पड़ेगा। सात और नौ होगा, ठीक है। तो पेयर कितने बन जाएंगे, एक दो तीन चार, चार पेयर बनेंगे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा दोस्तों, सी, सी इसका आंसर हो जाएगा। फिर से बता रहा हूँ कि इसका ना युग्म बनाना होता है, ठीक है। लिख नहीं पाऊंगा अभी, थोड़ा एरर चल रहा है, लोडिंग नहीं कर पा रहा, वेटिंग आ रहा बार बार में, ठीक है। इसमें फिर से बता रहा हूँ कि इसमें क्या है कि अब शायद चल जाएगा। युग्म योगफल के रूप में दे रखा है तो इनका जो पेयर बनेंगे योगफल के रूप में बनेगा, ठीक है। तो आपका कितना हो जाएगा, ये चार युग्म बन रहे हैं, एक दो तीन चार, तो इसका आंसर हो जाएगा option number C. Next question दोस्तों आपका ये है, तीन अलग अलग रास्तों के क्रॉसिंग पर ट्रैफिक की बत्ती क्रमशः अड़तालीस, बहत्तर, एक सौ आठ सेकंड में बदलती है। यदि वह आठ बजकर बीस मिनट पर बजे एक साथ बजती है तो फिर कितने बजे एक साथ बजेगी? ठीक है दोस्तों, अब इसको ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है एसएससी में भी, आपके रेलवे में भी, भी बहुत सारा, आ, बहुत रिपीट होता है बार बार क्वेश्चन में, ठीक है। ये क्वेश्चन इस टाइप के क्वेश्चन, तो इसमें क्या करना होता है, इसमें lcm निकालना होता है आपको। तो इसका lcm क्या होगा, अड़तालीस बहत्तर एक सौ आठ। तो lcm निकालना मैंने आपको सिखा रखा है, ठीक है। अगर नहीं आता आपको तो आप उस वीडियो को देख लेना जो स्टार्टिंग में आपको वीडियो अपलोड करवाई थी hcf और lcm की, ठीक है। तो वहाँ वो वीडियो मिल जानी है प्लेलिस्ट में जा कर के, या हो सकता है डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाए, डिस्क्रिप्शन में लिंक लगा दूंगा, ठीक है, वहाँ से आप देख लेना। तो इसका जो lcm आएगा, lcm इसका निकल के आएगा चार सौ बत्तीस, ठीक है, lcm क्या आएगा चार सौ बत्तीस। अब चार सौ बत्तीस क्या है, ये सेकंड के अंदर है, सेकंड के अंदर है ना, तो इसको मिनट में चेंज करेंगे चार सौ बत्तीस सेकंड, तो मिनट में चेंज करेंगे तो इसमें क्या करेंगे, सेट का भाग लगाएंगे, तो छः सत्तू बयालीस, सात बढ़ जाएगा और कितना शेष बचेगा बारह, तो सात मिनट बारह सेकंड। तो आपको टाइम कितना दे रखा है, कितने बजे एक बार बजती है, आठ बजकर बीस मिनट, आठ बजकर के बीस मिनट और जीरो जीरो सेकंड। अब इसके अंदर आपको जोड़ना है सात मिनट और बारह सेकंड, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, आठ बजकर के सत्ताईस मिनट, इसको ऐड करेंगे जब, और बारह सेकंड, ये आपका आंसर हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की बात कर लेता हूँ। अगले क्वेश्चन है, पांच अंकों की वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करो जिसे तीन, पाँच, आठ, बारह से भाग देने पर दो शेष बचे। तो इसमें क्या होता है, पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होगी दोस्तों, आपको पता है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये होगी निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे, सबसे बड़ी संख्या थी ये होती है। ठीक है, बट इसमें कंडीशन क्या है, तीन, पाँच, आठ, बारह से भाग देने पर दो शेष बचे। इसका भाग जब भी देते हैं तो उसमें दो शेष बचना चाहिए। तो ठीक है, एक तो अब इसका शॉर्टकट क्या होता है, एक तो आप इसको ऑप्शन से चेक कर सकते हो, ऑप्शन से चेक करोगे, ठीक है, एक तो आपके पास होता है ऑप्शन से चेक करो, तो ऑप्शन से चेक कर सकते हो, आपके पास कितना बचना चाहिए, हमेशा दो शेष बचना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ आपको दिख रहा है पाँच, पाँच से जब कोई भी संख्या को काटते हैं तो एकदम इजी होता है। तो दोस्तों यहाँ ऑप्शन देखते हैं, यहाँ ऑप्शन नंबर डी दिख रहा है मुझे, डी दिख रहा है, यहाँ क्या है नौ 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 छः और दो, क्योंकि आपको बचना चाहिए जो भी जिससे भी काटेंगे ना, तो पाँच से काटेंगे, आठ से काटें या बारह से काटें या तीन से काटें, तो उसमें शेषफल आपका दो बचना चाहिए। तो यहाँ पाँच से एक इजी संख्या होती है कि पाँच से इसको काटें तो दो बचना चाहिए। तो पाँच से पाँच से कौन आ, कौन कौन सी संख्या काट सकते हैं जिसके अंत में या तो पाँच आए या जीरो आए। ठीक है, या तो पाँच आए या जीरो आए। पाँच किसको विभाजित करता है, कोई भी संख्या के अंत में पाँच आए या जीरो आए। जैसे पचास है, पचास को पाँच के अंदर पूरा पूरा भाग चला जाएगा। जैसे पिचपन है, पिचपन में पाँच का पूरा पूरा भाग चला जाएगा। ठीक है, तो ये इसको डिवाइड कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ मेरे कहने का मतलब ये है कि इसका शॉर्टकट क्या होगा, यहाँ मैंने देखा कि पाँच, पाँच से इसको अगर डिवाइड करते हैं तो, तो आपका दो शेष बचना चाहिए। तो यहाँ बासठ है, तो सेट प्लस दो होता है ना, सेट प्लस दो, तो सेट तो आपका पूरा कट जाएगा, साठ तो आपका पाँच से पूरा कट जाएगा, तो यहाँ बचेगा क्या, दो शेषफल बचेगा, तो इसका आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, यहाँ सेट है तो सेट ही तो पूरा अगर काटते हैं तो पूरा कट जाता है, यहाँ एक भी शेषफल नहीं बच रहा, पाँच से काटते हैं तो एक भी शेषफल नहीं बचेगा। यहाँ अगर मैं अट्ठावन की बात करूँ तो अट्ठावन को पाँच से काटेंगे तो पचपन तक तो पूरा कट जाएगा, तो यहाँ तीन शेषफल बच रहा है, बचना कितना चाहिए, दो शेषफल बचना चाहिए। इसकी बात करूँ तो ये पिचानवे, पिचानवे तक तो पूरा कट जाएगा, बचेगा क्या, चार शेषफल बचेगा, चार शेषफल बचेगा, हमें कितना बचाना है, ओनली दो बचाना है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, एक ये तो हो गया एकदम इजी तरीका आपका। एसएससी, एसएससी की बात करूँ तो एसएससी में सिलेक्शन के लिए तो ये तरीका अपनाना है। अगर इससे छोटी जॉब को देख रहे हो आप तो उसमें किस तरीके से आप, दूसरा तरीका ये होता है कि इसका lcm निकालो पहले तो तीन पाँच आठ बारह का, तीन पाँच आठ बारह का lcm निकालना है। ठीक है, इसका lcm आपका आएगा एक सौ बीस। अब एक सौ बीस जो आया है, एक सौ बीस जो आया है उस, उसमें जो ये आपका क्या निकल के आया, lcm निकल के आया। अब इसके अंदर एक सौ बीस का भाग लगाना है, nine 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 nine, इसके अंदर एक सौ बीस का भाग लगाना है, तो एक सौ बीस का भाग देंगे तो इसमें लास्ट में जाके आप देख लेना, टाइम वेस्ट होगा। ठीक है, मैं इतना नहीं करवाऊंगा क्योंकि भाग आपको आना चाहिए। लास्ट में जाके थर्टी नाइन शेष बचेगा, थर्टी नाइन शेष बचेगा। ठीक है, तो सर थर्टी नाइन जो शेष बचेगा लास्ट में जाके आपका क्या बचेगा, शेषफल थर्टी नाइन बचेगा, उनतालीस। जो शेषफल बच रहा है ना, भागफल पे इस पर ध्यान नहीं देंगे, जो शेषफल बच रहा है उसको इसके अंदर से घटाएंगे, nine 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 के अंदर थर्टी नाइन घटाएंगे तो आपका कितना आएगा, ये जीरो आ जाएगा, ये छः आ जाएगा, ये नौ नौ नौ। अब जो ये संख्या आई ना इसके अंदर, इसके अंदर तीन का भाग देंगे तो पूरा पूरा चला जाएगा, पाँच का भाग देंगे तो पूरा पूरा चला जाएगा, आठ का भाग देंगे तो पूरा पूरा चला जाएगा, बारह का भाग लगाएंगे तो पूरा पूरा चला जाएगा, क्योंकि lcm जो होता है वो उस, उसमें lcm के अंदर संख्या का पूरा पूरा भाग चला जाता है। ये आपको पता भी है, मैंने बताया भी था जब lcm का डेफिनेशन समझाई थी तब। ठीक है, तो इसमें पूरा पूरा भाग चला जाता है, बट आपको क्या करना है, दो शेषफल बचना, बचाना है, तो इसके अंदर आपको दो ऐड करना है, तो दो ऐड करोगे कितना हो जाएगा आपका, ये आएगा nine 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 six two, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब इस, अब कोई भी संख्या को, आ, कोई भी संख्या से इसको डिवाइड करते हो ना, इससे इसको डिवाइड करते हो, कोई भी संख्या से इसको डिवाइड करोगे तो हमेशा आपका दो शेषफल बचेगा। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ये तो फुल मेथड था, sort trick मैंने बता दी अभी। ठीक है, अगले क्वेश्चन की बात कर लेता हूँ।
अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके पास ये है, ये क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी का दिमाग भी ला देता है। 400 और 600 के बीच की कितनी संख्याएँ 4, 5 और 6 से विभाजित है? तो 4, 5, 6 के lcm लेंगे, कितना आएगा दोस्तों? साठ आएगा। ठीक है, lcm लिया, इसका आ, क्या आया? साठ। 400 और 600 के बीच में पूछा है, 400 और 600 बीच में पूछता है तो इसका मतलब क्या होता है, 401 से स्टार्ट करना है और पाँच सौ निन्यानवे तक लेके जाना है। ठीक है, बीच का मतलब तो यही होता है प्रॉपर तरीके से। ठीक है, अब 401 और इसके अंदर इनसे विभाजित किया जाए, 4 से भी, 5 से भी, 6 से भी, तो जो सेट नंबर है, सेट सेट जो संख्या है, सेट संख्या के अंदर इसका पूरा पूरा भाग चला जाता है। तो सेट से इसको डिवाइड करके देखते हैं तो सेट का पहाड़ा बोल दो, या तो आपको क्या करना है, 401 से लेकर के पाँच सौ निन्यानवे तक साठ का पहाड़ा बोलना है। साठ एक हम साठ, चार सौ एक में साठ जोड़ेंगे कितना आएगा, मतलब निन्यान पाँच सौ निन्यानवे तक कितनी बार साठ जोड़ा जा सकता है वो देखना है एक एक करके। जैसे कि मेरे कहने का मतलब ये है कि 400 से जोड़ लो 460, ठीक है, 400 में साठ जोड़ो 460 हो गया, 460 में साठ जोड़ा तो कितना हो जाएगा, 520 हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से आपको करके चलना है। एक तो तरीका आपका ये होता है, ठीक है, पाँच सौ साठ, पाँच सौ बीस हो गया, इसमें साठ जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, 580 हो जाएगा। ठीक है, तो ये आपका तीन अंक आ रहा है। अगर और सेट जोड़ता हूँ तो 600 से ऊपर चला जाता है। अगर और सेट कम तो कर नहीं सकता क्योंकि 400 से नीचे ले जा नहीं सकता। ठीक है, तो आपका कितनी बार आ, कितनी बार बन रहा है, तीन बार बन रहा है। फिर से समझा रहा हूँ, 400 600 के बीच कितनी संख्याएँ, संख्याओं को 4, 5 और 6 से विभाजित किया जा सकते हैं। तो lcm निकालेंगे तो lcm आपका सेट आ रहा है, तो 400 और 500 के बीच में, तो सेट सेट सब में जोड़ेंगे, कितनी बार जोड़ सकते हैं हम, तीन बार जोड़ सकते हैं, तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, एक तरीका ये हो गया। दूसरा तरीका ये होता है कि 401 के अंदर हम सेट का भाग लगाएंगे तो कितना आएगा, कितनी बार पूरा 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 जाएगा, छः बार जाएगा। ठीक है, भागफल की बात कर रहा हूँ, छः बार जाएगा। अगर मैं इसकी बात करूँ पाँच सौ निन्यानवे, पाँच सौ निन्यानवे के अंदर अगर मैं सेट का भाग देता हूँ तो ये आपका जाएगा नौ बार। ठीक है, तो नौ बार पाँच सौ निन्यानवे, पाँच सौ निन्यानवे सेट का भाग दिया नौ बार, इसका मतलब हो गया कि एक से लेकर के पाँच सौ निन्यानवे तक। बट हमें क्या निकालना है, चार सौ एक से निकालना, ना कि एक से। तो एक से लेकर चार सौ एक तक छः संख्या थी ना, छः था, उसको घटा देना है। तो नौ में से छः घटा देंगे कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा, तो तीन इसका आंसर हो जाएगा। ये बात शायद समझ में आपको नहीं आई हो क्योंकि यहाँ दोस्तों मैं निकाल रहा हूँ कि यहाँ एक से लेकर के पाँच सौ निन्यानवे तक निकल रहा है तो नौ बार आएगा। ठीक है, हमें निकालना कहाँ से है, चार सौ एक से और पाँच सौ निन्यानवे के बीच में। तो चार सौ एक तक जितनी बार डिवाइड जा रहा है उसको इसके अंदर से घटा देना, छः बार जा रहा है तो छः इसमें से घटा देंगे, तीन इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अगला क्वेश्चन कोई नहीं है। तो दोस्तों आपको एक lcm बताना है, बारह पंद्रह बीस, इसका lcm क्या होगा कमेंट द्वारा बताना है। और वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी नहीं लगी, जैसे भी लगी वीडियो को तो वो आपको बताना है कमेंट के द्वारा कि आपको अच्छी लगी नहीं लगी और किस पे वीडियो बनाऊं। ठीक है, अभी तो इसका और भी काफ़ी पार्ट आएगा, टफ और भी टफ पार्ट आएगा। ठीक है, तो वीडियो को पूरा देखा करो, सभी वीडियो को देखा करो। अगर आपने जो सपोर्ट किया और जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ना वो सभी देख ली तो कोई भी एग्ज़ाम में आप नहीं रह पाओगे मैथ, मैथ के ऊपर। तो वीडियो को लाइक कर देना, नए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर देना। सभी दोस्तों को बोलना कि Apna teaching channel सब्सक्राइब करें। थैंक यू फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।